नेगेटिव या पॉजिटिव चल रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, करंट हमारा नेगेटिव आ जाता है तो हम डायरेक्शन को चेंज कर देंगे, बाद बाकी हमारा सब कुछ सेम रहेगा। हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं हम यूपी बोर्ड का चैप्टर नंबर सिक्स, जो होगा हमारा वैद्युत चालन और किरचॉफ के नियम पर। तो देखिए इसमें सबसे पहला टॉपिक हमको पढ़ना है सेल क्या होता है, ठीक है। तो देखिए सेल समझने के लिए ये तीन टॉपिक एक साथ आ जाएंगे, ठीक है। देखिए ये वैद्युत सेल, सेल का विद्युत वाहक बल और टर्मिनल विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध, ये चारों जो है ना एक ही चीज़ से जुड़े हुए हैं, और दूसरा ये भी, ठीक। तो सभी पॉइंट एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। खूब अच्छी तरीके से हमको समझना है। तो हम चलते हैं सबसे पहले सेल की तरफ। किसकी तरफ? सेल। सेल क्या है, ठीक। तो देखिए सेल जो होता है एक डिवाइस होती है, एक युक्ति है जो क्या करती है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देती है। क्या करती है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है, ठीक है साहब। क्या करती है? रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है, यानी कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, किसमें? को विद्युत ऊर्जा में, ठीक, परिवर्तित करती है। सेल क्या है? देखिए सेल ये होता है, सपोज कि हमने ये कोई एक सेल है, ठीक है, इसके अंदर दो प्लेटें होंगी, एक पॉजिटिव प्लेट है और एक नेगेटिव प्लेट है। कैसी है? एक पॉजिटिव है और दूसरी कैसी होती है? नेगेटिव। अब इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर वैद्युत अपघट्य पदार्थ भरा हुआ होता है। क्या भरा हुआ होता है? वैद्युत अपघट्य पदार्थ। क्लियर, वैद्युत अपघट्य पदार्थ भरा हुआ है, ठीक है। इसका एक टर्मिनल तो होता है पॉजिटिव टर्मिनल, दूसरा होता है इसका नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। ये हो गया हमारा सेल के बारे में। और दूसरा हम क्या है, सेल का रिप्रेजेंटेशन इस तरह से करते हैं। सेल को जो रिप्रेजेंट किया जाएगा इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। इसका ये कुछ आंतरिक प्रतिरोध होता है, ये विद्युत वाहक बल ई होता है, ठीक। इस तरह से हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं, इसको सेल को हम रिप्रेजेंटेड कर देते हैं। ये हमारा क्या है, वैद्युत अपघट्य पदार्थ है। क्या है? वैद्युत अपघट्य पदार्थ, अपघट्य पदार्थ, ठीक, क्लियर हो गया। ये वैद्युत अपघट्य पदार्थ है। ये क्या है हमारी, ये दोनों प्लेटें हैं। क्या है? प्लेट। क्लियर। अब उसके बाद में चलते हैं हम सेल का विद्युत वाहक बल, ठीक। तो सेल का विद्युत वाहक बल क्या होता है? विद्युत वाहक बल होता है हमारा एक वोल्टेज है, E is equal to W upon Q को बोलते हैं। यानी कि किसी वैद्युत परिपथ में, किसमें, किसी वैद्युत परिपथ में एकांक आवेश को, किसी वैद्युत परिपथ में एकांक आवेश को क्या है, पूरे परिपथ में प्रवाहित करने में जो कार्य होता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल बोलते हैं सेल का। यानी कि एकांक आवेश को, एकांक आवेश को पूरे परिपथ में, पूरे को परिपथ में प्रवाहित करने में किया गया कार्य, प्रवाहित करने में किया गया कार्य, किया गया कार्य क्या कहलाता है हमारा? विद्युत वाहक बल कहलाता है, सेल का विद्युत वाहक बल कहलाता है, ठीक है। अगर हम क्या करें, एकांक आवेश को Q is equal to कितना होता है वन, तो जैसे ही Q is equal to हमने वन लिया तो E किसके बराबर हो जाएगा? W के बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? W के बराबर हो जाएगा। ये हो गया हमारा सेल। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो होगा हमारा टर्मिनल विभवांतर, ठीक है। देखिए टर्मिनल विभवांतर क्या होता है, जब एक आवेश को, एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले आते हैं, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, दूसरे बिंदु तक तक ले जाने में कार्य, ले जाने में कृत कार्य क्या कहलाता है? टर्मिनल विभवांतर कहलाता है। क्या कहलाता है? टर्मिनल विभवांतर। क्लियर। अब देखिए टर्मिनल विभवांतर लेना है तो हमको क्या है ना, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक होने चाहिए, यानी कि दो या दो से ज्यादा प्रतिरोध हमको श्रेणी क्रम में जोड़ दें, काय में जोड़ दें? श्रेणी क्रम में। तो सपोज किया हमने ये एक आर वन प्रतिरोध है और एक ये are to है और एक ये आर थ्री, इस तरह से तीन प्रतिरोधों को हमने क्या करा, एक सेल की सहायता से श्रेणी क्रम में जोड़ लिया। काय में जोड़ लिया हमने? श्रेणी क्रम में। ये सेल का आंतरिक प्रतिरोध आर हो गया, ये विद्युत वाहक बल ई हो गया। यहाँ पर कितना है? आर वन प्रतिरोध है, ये कितना है? Are to है और ये आर थ्री है, ठीक। अब इसके बीच में हम क्या करते हैं, बिंदु मान लेते हैं ए बी सी डी। अब आवेश को हम क्या करेंगे, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो कार्य कहलाता है वो टर्मिनल विभवांतर कहलाता है, ए बी सी डी। तो इस आर वन प्रतिरोध पर विभव कितना होगा, इस आर वन प्रतिरोध पर विभव होगा वी वन, और इस पर कितना विभव होगा वी टू, और इस पर विभव कितना होगा वी थ्री, ठीक है साहब। और ए से बी तक ले जाने में जो कार्य हुआ वो कितना हुआ, कार्य हुआ हमारा डब्ल्यू वन, ठीक है। और बी से सी तक ले जाने में कार्य कितना हो गया, डब्ल्यू टू हो गया, कितना हो गया डब्ल्यू टू। और हम क्या है, वी से यानी कि सी से डी तक ले जाने में जो कार्य हुआ वो कितना हो गया डब्ल्यू थ्री। इस तरह से हमारा टर्मिनल विभवांतर आना है, ठीक है। एकांक आवेश को क्या कर रहे हैं, पूरे परिपथ में नहीं, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, फिर दूसरे बिंदु से तीसरे बिंदु तक, तो इनके बीच में जो उत्पन्न विभवांतर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, टर्मिनल विभवांतर कहते हैं। क्या कहते हैं, टर्मिनल विभवांतर, ठीक है साहब। अब देखो यहां तक तो ये कहानी हो गई हमारी टर्मिनल विभवांतर की, क्लियर। अब हम जरा चलते हैं इसके ऊपर कहानी रचना है। तो हम जानते हैं वी वन पर विभव कितना होगा, वी वन इजकल टू कितना होता है, डब्ल्यू अपॉन क्यू, यानी कि W one upon Q one. तो यहां से जो हमारा डब्ल्यू वन मान मिलेगा वो कितना मिल जाएगा, क्यू वी वन हो जाएगा। इसी तरीके से वी टू पर कितना होगा, वी टू पर होगा हमारा डब्ल्यू टू अपॉन क्यू, ठीक है। तो डब्ल्यू टू हमारा कितना मिल गया हमको, क्यू वी टू।
ठीक है। इसी तरीके से हमको क्या मिल जाएगा, वी थ्री कितना होता है, वी थ्री इक्वल टू होगा W three upon Q three. तो यहाँ से डब्ल्यू थ्री कितना मिलेगा हमको, V three into Q three मिल जाएगा, ठीक है। तो पूरे परिपथ में कुल कार्य कितना होगा, पूरे परिपथ का कुल कार्य, ठीक है साहब, यहां से यहां तक ले आने में कुल कार्य कितना हो जाएगा, कुल कार्य, कुल कार्य, तो कुल कार्य किसके बराबर होगा, कुल कार्य W बराबर होगा हमारा W one plus W two plus W three, clear. और हम जानते हैं W1 की वैल्यू कितनी मिली है हमको, W1 हमको ये मिला, यानी कि ये वाला क्यू वी वन, तो इसी तरीके से ये कितना होगा, क्यू वी टू होगा, प्लस ये कितना होगा, क्यू वी थ्री होगा। यहां से पूरी कहानी हो गई, यानी कि W अपॉन, यहां से हम क्या ले लें, Q कॉमन ले लें, तो कितना हो जाता है V one plus V two plus V three, ठीक। और we know that E is equal to कितना होता है, W अपॉन क्यू के, यानी कि यहां से हमको E बराबर कितना हो गया, V one plus V two plus V three. यानी कि कहने का मतलब है टर्मिनल विभवांतर किसके बराबर होगा, पोटेंशियल ड्रॉप के सम के बराबर होगा, यानी कि विभवांतर के योगफल के बराबर होता है। क्लियर हो गया टर्मिनल विभवांतर। अब आता है हमारा क्या, अब आता है हमारा सेल का आंतरिक प्रतिरोध, ठीक है साहब। तो आंतरिक प्रतिरोध क्या है, देखिए सेल के अंदर जो वैद्युत अपघट्य है, ठीक है, वो आंतरिक प्रतिरोध का कार्य करता है, ठीक है, यानी कि धारा के मार्ग में रुकावट पैदा करेगा। तो सबसे पहली चीज आंतरिक प्रतिरोध तो हमारा आर से रिप्रेजेंट होता ही है, क्लियर, इतना हम जानते हैं साहब। आंतरिक प्रतिरोध हो गया, यानी कि क्या करता है, धारा के मार्ग में रुकावट पैदा करेगा, धारा के मार्ग में रुकावट, रुकावट पैदा करता है। ये रुकावट पैदा कौन करता है, वैद्युत अपघट्य। क्या कहला, कौन रुकावट पैदा करता है, वैद्युत अपघट्य। दूसरी चीज, अब ये बात आती है कि जो सेल हमने बनाया है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो हमने सेल लिया था, कहां पर, ये कहां गया ये, यहां पर हमने एक सेल लिया है ना, ये वाला सेल, ठीक है। ये सेल जो होता है इसको मैं उठा लूं या फिर वहीं बना लेते हैं, ठीक है, वहीं पर ही बनाते हैं हम, अच्छा सा, ये तो बुरी सी शक्ल का है, ठीक है। हमने क्या किया, एक वैद्युत अपघट्य पदार्थ हमको बनाना है, यानी कि एक सेल बना लें हम। ये हमने एक सेल लिया, ठीक, इसके अंदर हमने वैद्युत अपघट्य पदार्थ भर दिया। वैद्युत अपघट्य पदार्थ हमने जैसे ही भरा, ये हमारा क्या है, वैद्युत अपघट्य पदार्थ भरा हुआ है इसके अंदर। क्या भरा हुआ है, वैद्युत अपघट्य पदार्थ, ठीक। अब इसकी क्या होती है, दो प्लेटें होती हैं, एक पॉजिटिव प्लेट होती है और एक नेगेटिव प्लेट होती है सेल की। ये रही, ये पॉजिटिव प्लेट है और ये हमारी क्या है, नेगेटिव प्लेट है। तो देखिए ये जो है कुछ दूरी पर स्थित होती हैं, तो हमने सपोज किया इन दोनों की दूरी कितनी है, डी, और इनका जो क्षेत्रफल है वो कितना है, ए। क्या है, क्षेत्रफल हमारा कितना है, ए है।
क्लियर। ये पॉजिटिव प्लेट है और ये नेगेटिव प्लेट है। तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध जो किस किस चीज पर डिपेंड करता है, तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है क्यों, किसके, उन दोनों के बीच की दूरी के, ठीक है। यानी कि जितनी दूरी ज्यादा होगी आंतरिक प्रतिरोध उतना बढ़ जाएगा, जितनी दूरी कम होगी आंतरिक प्रतिरोध उतना कम हो जाएगा। दूसरी चीज है सेल का आंतरिक प्रतिरोध उसकी प्लेटों के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि प्लेटों का क्षेत्रफल जितना कम होगा आंतरिक प्रतिरोध उतना ज्यादा होगा, और प्लेटों का क्षेत्रफल जितना कम होगा वो जितना ज्यादा होगा आंतरिक, आंतरिक प्रतिरोध का मान उतना ही कम होगा। तीसरी चीज, ये डिपेंड करता है किसको, वैद्युत अपघट्य की सांद्रता पर। किस पर? सांद्रता पर, सांद्रता पर निर्भर करता है, गाढ़ा या पतलेपन पे, ठीक। तीसरी चीज आती है हमारी, एक लास्ट पॉइंट है, यानी कि वैद्युत अपघट्य के पदार्थ और प्रकृति पर भी निर्भर करता है। किसके? पदार्थ पर और प्रकृति पर, पदार्थ व प्रकृति पर निर्भर करता है। क्लियर हो गया। ये चार पॉइंट थे हमारे सेल के आंतरिक प्रतिरोध के, ठीक। बीच की दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है तथा क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब चलते हैं हम जरा किसके ऊपर, सेल का विद्युत वाहक बल, टर्मिनल विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध में संबंध। हमको ये वाला संबंध स्थापित करना है। संबंध कितना होता है, E minus V is equal to I R, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सेल की सहायता से एक प्रतिरोध को जोड़ेंगे, सेल और प्रतिरोध को हम जोड़ देंगे, ठीक है साहब। हमने क्या किया, यहां पर एक सेल लिया, ठीक, क्या लिया हमने, एक सेल, और इस सेल का कुछ आंतरिक प्रतिरोध होगा, क्लियर। इसको हमने इसकी सहायता से एक प्रतिरोध जोड़ना है। क्या जोड़ना है इसकी सहायता से? एक प्रतिरोध को जोड़ना है। उसके ऊपर फिर हमें क्या निकालना है, आंतरिक प्रतिरोध का मान निकालना है। क्लियर, ये रहा। अब देखिए पूरा सिस्टम हो गया। इसमें क्या करेंगे, एक विद्युत वाहक बल ओ, एक वोल्टमीटर जोड़ेंगे और एक अमीटर जोड़ेंगे। अमीटर क्या करेगा, करंट के मान को नापेगा। तो यहां पर हमने एक बाह्य प्रतिरोध आर लगा दिया, ठीक है। और यहां पर हमने क्या किया, एक वोल्टमीटर जोड़ दिया, क्लियर। और यहां पर हमने एक अमीटर जोड़ दिया। देखिए अमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं और वोल्टमीटर को हम समांतर क्रम में जोड़ते हैं। तो पहले हम यहां बनाते हैं अब सेल। ये हमने एक सेल ले लिया, ठीक, प्लस माइनस, इसका कुछ आंतरिक प्रतिरोध होगा आर, क्लियर हो गया। अब यहां पर तीन तरीके के कार्य होने हैं, ठीक है। एक तो परिपथ द्वारा कुल किया गया कार्य कितना होगा, दूसरी चीज आंतरिक प्रतिरोध मतलब आंतरिक कार्य कितना है, आंतरिक कार्य कहां पर होगा तुम्हारा, यहां पर होगा। कहां पर, यहां पर तुम क्या निकालोगे, डब्ल्यू इंटरनल, यानी कि आंतरिक कार्य। और यहां पर या यहां पर क्या निकालोगे, डब्ल्यू एक्सटर्नल निकालोगे। क्या निकालोगे, डब्ल्यू एक्सटर्नल, ठीक है। तो सबसे पहली चीज सेल ले रहे हैं तो सेल का विद्युत वाहक बल लेंगे। क्या लेंगे हम, सेल का विद्युत वाहक बल। क्या लेना है हमको, सेल का विद्युत वाहक बल लेना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज हम जानते हैं सेल का विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल, सेल का विद्युत वाहक बल कितना होता है, है? सेल का विद्युत वाहक बल होता है E बराबर W अपॉन क्यू, ठीक। ये E बराबर W अपॉन क्यू जो मिला है आपको, यही एक्सटर्नल नहीं है, ये टोटल वर्क है। क्या है? टोटल वर्क। तो W is equal to कितना हो गया, E इंटू क्यू, कितना हो गया, W बराबर E इंटू क्यू। ये हमारा क्या आ गया, W टोटल आ गया। इसको हमने ले लिया इक्वेशन वन, ठीक। अब सेल का जो आंतरिक कार्य है वो कहां पर हो रहा है, यहां पर हो रहा है, ठीक है साहब। तो सेल का आंतरिक कार्य क्या निकालना है हम, आंतरिक कार्य, ठीक है साहब। आंतरिक कार्य क्या होता है, आंतरिक कार्य होगा W इंटरनल, ठीक है। इसी तरीके से हम यहां पर क्या लगा देंगे, W इंटरनल हमको लेना है, ठीक है। तो E इंटू कितना हो गया, Q, ठीक है साहब, W इंटरनल। और हम जानते हैं यानी कि इंटरनल यहाँ पर विभव उत्पन्न होगा, ठीक है। मान लो यहाँ पर कोई पोटेंशियल ड्रॉप V आ रहा है, कितना आ रहा है, V, तो V और इंटू कितना हो जाएगा हमारा, W equal to V into Q हो गया, ठीक है। और हम जानते हैं V equal to कितना होता है, I T होता है, कितना होता है, V equal to I R ले लें, यहाँ पर ओम का नियम लगा दें, यहाँ पर क्या लगाएंगे हम, ओम का नियम, ओम का नियम लगा रहे हैं। तो ओम का नियम कितना हो जाता है, I इंटू आर हो जाता है। अब I R तो होता है V equal to I R, लेकिन यहाँ पर कौन सा प्रतिरोध लेना है हमको, आंतरिक प्रतिरोध लेना है, क्योंकि सेल का ये आंतरिक प्रतिरोध है। कितना हो गया, I R हमने ले लिया, ये W इंटरनल कार्य हो गया हमारा इसकी तरफ। अब यहाँ पर W एक्सटर्नल लगेगा यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर W एक्सटर्नल निकालने के लिए ओम का नियम लगा देंगे, ओम का नियम। तो ओम का नियम यहाँ पर लगेगा जब ये हो जाएगा हमारा बाह्य कार्य, क्या हो जाएगा, बाह्य कार्य, ठीक। क्या निकालना है हम, W एक्सटर्नल, ठीक है, W एक्सटर्नल निकालना है। यहाँ पर कितना है, मान लो इसके ऊपर विभव कुछ आ रहा होगा V, ठीक है, और यहाँ से ये करंट आ रहा है इसके ऊपर इस जगह से, ठीक, I आ रहा है, क्लियर। तो हम यहाँ पर जैसे लगाएंगे W, तो कितना लगा देंगे, V इंटू क्यू लगाएंगे पहले, V इंटू क्यू, और V इजकल टू कितना लगा देंगे हम, I R, कितना लगा देंगे, V इजकल टू हमने लगा दिया I R into Q, ठीक। ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। यहाँ यहाँ से हमको क्या इक्वेशन मिल गई, यहाँ से हमको मिलती है तीन इक्वेशन, ठीक है। अब हम क्या करना है, W टोटल कितना हो गया, तो W टोटल जो होगा किसके बराबर होगा, W internal plus W external, इसके बराबर हो जाएगा। और ये हमारा कितना हो गया, W टोटल तो E इंटू क्यू मिला था हमको, और W इंटरनल कितना मिला है, I R into T, ओ हो हो हो, I R into Q मिला है भाई, जल्दी जल्दी नहीं, ठीक। ये कितना मिल गया हमको, I R into Q, ठीक। यहाँ सबसे जगह से क्या कॉमन है, क्यू कॉमन है, ठीक। तो ई क्यू हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, I R यहाँ बच जाएगा सीधा सीधा, और ये कितना हो गया हमारा, ई, ई, आई और कैपिटल आर बच गया यहाँ पर, ये हो गया क्यू, क्यू से क्यू कट गया, ठीक है। और हम जानते हैं आई आर किसके बराबर होता है, वी के, तो ये हो जाएगा स्मॉल आई प्लस इसकी जगह दोबारा हम रिप्लेस कर देते हैं वी, ठीक। ये आ गया हमारा विद्युत वाहक बल, आंतरिक प्रतिरोध और टर्मिनल विभवांतर में संबंध, ठीक है। एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेके चले, और अगर हम इसको, हम इसको इस वाले फॉर्म को इस फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो क्या हो जाएगा, E minus V is equal to I R. क्या हो जाएगा हमारा, E minus V is equal to I R. Clear. यहां से हमको क्या है, यहाँ अगर हमको आंतरिक प्रतिरोध का मान बनाना है, काय का, वैद्युत सेलों का संयोग है यहाँ पर, ठीक है। तो एक उठा के चलते हैं यहाँ पर, ठीक है, यानी कि E minus V is equal to I R, ठीक। अगर हम आंतरिक प्रतिरोध बनाना चाहते हैं, क्या आंतरिक प्रतिरोध निकालना हो हमको, आंतरिक प्रतिरोध, ठीक। तो आंतरिक प्रतिरोध निकालने के लिए हम क्या करेंगे, आर बराबर E minus V upon R, E minus V upon I ले लेंगे, क्या ले लेंगे, आई, ठीक। यानी कि हमको एक इक्वेशन तो ये मिल गई, अरे ये क्या है भाई, ये एक इक्वेशन ये मिली और एक इक्वेशन हमको ये मिली। क्लियर। ये वाला फॉर्मूला हम कब लगाएंगे, जब विद्युत वाहक बल का मान दे दे और बैटरिया का उसका विभव का मान दे दे और धारा का मान दे दे, तो आंतरिक प्रतिरोध हम इससे निकाल सकते हैं, ठीक है। और अगर पूछ ले कुल धारा, इस कंडीशन में कुल धारा कितनी होती है, तो कुल धारा ये कब निकालेंगे, जब आंतरिक प्रतिरोध और तुम्हारा वह प्रतिरोध भी जुड़ा हो और आंतरिक प्रतिरोध, तो I is equal to कितना हो जाता है, E upon R plus R. तो सेल की या परिपथ की कुल धारा ऐसे निकाली जाएगी, ठीक है। और दूसरी चीज है, इसको थोड़ा सा और छेड़ लेते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा सा और हिसाब किताब बनाते हैं, ठीक। तो हम क्या करें, देखिए यहां से एक चीज चेंजिंग कर सकते हैं, इस आई की जगह हम कितना लगा दें, यानी कि V I equal to V upon R हो जाएगा। इसको अगर रिप्लेस कर दें तो आर इजकल टू कितना हो गया, E minus V upon V upon R, ठीक। तो यहां से ये चेंज होकर कितना हो जाएगा, आर पहुंच जाएगा ऊपर की तरफ, ठीक, और ये हो जाएगा हमारा E minus V upon V, ठीक। तो आर अगर और निकालना चाहते हैं इसको तो E upon V minus one, ठीक। ये वाला हम कहां पर यूज करेंगे, ये पोटेंशियल मीटर के अंदर यूज करेंगे, यानी कि विभव मापी के उपयोग में, ठीक है। एक तो हम निकालेंगे विभव प्रवणता, दूसरी निकालेंगे दो सेलों का विद्युत वाहक बलों का तुलना जब करेंगे तो इससे हम उसको निकालेंगे। क्लियर हो गया, ठीक साहब। अब एक न्यूमेरिकल देख लें यहां पर भैया, देखिए सपोज कीजिए कि आपको एक परिपथ दिया हुआ है, ठीक, उस परिपथ के अंदर धारा आई दो एम्पियर की प्रवाहित हो रही है और उसके ऊपर जो पोटेंशियल ड्रॉप मिल रहा है वो आपको मिल रहा है पॉइंट फाइव वोल्ट का, ठीक। तो और सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध दिया हुआ है वो दिया हुआ है पॉइंट टू ओम, ठीक। तो इस कंडीशन में आपको विद्युत वाहक बल का मान निकलवा लेगा, मान निकलवा ले, और दूसरी चीज आपसे क्या करेगा, परिपथ बनवा देगा, ठीक है। तो परिपथ तो हम बना ही देंगे, E minus V is equal to कितना होता है, आई आर, ये होता है, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर फॉर्मूला हमें सीधा सीधा पुट कर देना है। ई माइनस वी की वैल्यू कितनी आ रही है, पॉइंट फाइव, और आई की वैल्यू कितनी है, टू एम्पियर का करंट जा रहा है, आर कितना है हमारा, पॉइंट टू है, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, ई पॉइंट माइनस फाइव इधर पहुंचेगा तो कितना हो जाएगा, प्लस का पॉइंट फाइव, और ये कितना हो गया, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, पॉइंट फोर। तो ई इजकल टू कितना हो गया, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस, ठीक है साहब। यानी कि ये हो जाएगा हमारा पाँच चौक बीस हो गया, पॉइंट पॉइंट एक जीरो और बढ़ जाएगा नीचे, ठीक है सब हो गया साहब। ई इजकल टू कितना आ गया, पॉइंट टू जीरो वोल्ट आ गया, क्लियर। अब दूसरी कंडीशन में आपको ई का मान दे दे, ठीक है। दूसरा न्यूमेरिकल क्या कहता है आपको, दूसरे न्यूमेरिकल में आपको V दिया हो, E दिया हो और R दिया हो, ठीक है। सपोज कीजिए कि कोई सेल है, उसका जो विद्युत वाहक बल है वो कितना है, फोर वोल्ट है, और उसके ऊपर V कितना आ रहा है, टू वोल्ट आ रहा है, और आपका जो बाह्य प्रतिरोध लगा हुआ है वो एक ओम का है। कितने ओम का है, एक ओम का। तो अब आपसे पूछता है इसके अंदर धारा कितनी होगी, तो हम जानते हैं I is equal to कितना होता है, R E upon V minus one. इस फॉर्मूले से लगा के हम इसका आंसर निकाल देंगे। आर का मान हमारा कितना है, वन ओम है, और ई कितना लगा हुआ है, चार, और वी कितना आ रहा है, दो माइनस वन। तो I is equal to कितनी हो जाएगी, वन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू में से वन गया तो कितना बचेगा, वन। तो I is equal to कितना आ गया, वन एम्पियर का करंट उसके अंदर फ्लो होगा। तो चलते हैं फिर सेलों के संयोग के ऊपर। तो वैद्युत सेलों का संयोग, तो वैद्युत सेलों का जब हम संयोग करेंगे तो हमको क्या करना है, वैद्युत सेलों का संयोग हम तीन प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। नंबर एक तो होता है हमारा श्रेणी क्रम, क्या होता है, श्रेणी क्रम। दूसरा हमारा क्या होता है, समांतर क्रम, क्या होता है, समांतर क्रम। यानी कि हम क्या करें, सेलों का संयोग जब हम करें तो सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ सकते हैं और दूसरा समांतर क्रम में, ठीक है साहब, क्लियर। चलो श्रेणी क्रम में जोड़ लें तो हम क्या करते हैं, पहला बनाते हैं हम समान श्रेणी क्रम, क्या लेते हैं, श्रेणी क्रम। तो सेलों को हमने क्या करा, सीरीज में जोड़ दिया। कुछ इनका इंटरनल रेजिस्टेंस, UP BOARD है भाई, UP BOARD है, ये सेल लिया हमने, इसका ये आंतरिक प्रतिरोध ले लिया और ये एक दूसरा सेल लिया, इसका ये कुछ आंतरिक प्रतिरोध है, ये तीसरा सेल लिया और ये कोई आंतरिक प्रतिरोध है। तो ऐसे क्रम को हम क्या बोलते हैं? श्रेणी क्रम। तीनों विद्युत वाहक बल है तो विद्युत वाहक बल एक हो गया ई वन, दूसरा हो गया ई टू, तीसरा हो गया ई थ्री। इसका आंतरिक प्रतिरोध आर वन हो गया, इसका आंतरिक प्रतिरोध आर टू हो गया, इसका आंतरिक प्रतिरोध आर थ्री हो गया। अब इसको हमें क्या करना है? श्रेणी क्रम में लगाना है। और ये क्या कर रहे हैं हम, कौन से क्रम में इसको जोड़ रहे हैं? श्रेणी क्रम में। तो हमने श्रेणी क्रम में एक बाह्य प्रतिरोध आर और जोड़ लिया इसके साथ में। क्या कर लिया हमने? बाह्य प्रतिरोध आर जोड़ लिया। तो ऐसे क्रम को हम क्या बोलते हैं? ऐसे क्रम को हम बोलते हैं श्रेणी क्रम। क्या बोलते हैं हम? श्रेणी क्रम। ठीक है साहब। तो देखिए श्रेणी क्रम में यहां पर क्या होगा, इसमें से कुछ धारा निकल रही होगी, ठीक है। तो देखिए जो क्योंकि ये श्रेणी क्रम में है तो इनके ऊपर सबका क्या होगा, सबका यानी कि विभव अलग अलग आएगा। तो इसके ऊपर विभव कितना हो रहा होगा? वी वन, इसके ऊपर विभव कितना हो रहा होगा? वी टू, इसके ऊपर विभव कितना हो रहा होगा? वी थ्री. ठीक, अब इसके अंदर से हम निकाल क्या क्या सकते हैं, ठीक। तो सबसे पहला जो हम क्रम देख रहे हैं वो हमारा कौन सा है? श्रेणी क्रम है। कौन सा है? श्रेणी क्रम है। ठीक, श्रेणी क्रम में हम इसको जोड़ रहे हैं। क्लियर। तो मैं समांतर क्रम यहां से हटाता हूं। क्लियर। तो देखिए इसके अंदर क्या है, अब इसका जो प्रतिरोध है वो कौन से क्रम में लगा हुआ है? आंतरिक प्रतिरोध तो हमारा श्रेणी क्रम में ही होगा ना। अरे यार, आंतरिक प्रतिरोध कौन से क्रम में होगा? श्रेणी क्रम में होगा। ठीक है साहब। तो श्रेणी क्रम में कुल प्रतिरोध कितना हो गया? कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध, ठीक, कुल प्रतिरोध कौन सा है? श्रेणी क्रम है। ठीक, तो ये मान लो इसका कुल प्रतिरोध आर डैश है, तो ये कितना हो जाएगा? R one plus R two plus R three plus dot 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 R N तक। क्लियर। तो आर डैश इक्वल टू कितना हो गया? आर एन हो गया। कितना हो गया? है एन आर। कितना हो गया? एन आर। ये हो गया इसका कुल आंतरिक प्रतिरोध। क्या हो गया? कुल आंतरिक प्रतिरोध। अब इसी तरीके से कुल विद्युत वाहक बल कितना होगा? कुल विद्युत वाहक बल, ठीक, यानी कि सारे विभव का योगफल होगा। ठीक है, तो कुल विद्युत वाहक बल जब हम इसका निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा? E is equal to E one plus E two plus E three. चाहे हम टर्मिनल विभवांतर वाला फॉर्मूला भी यहाँ पर लगा सकते हैं, तो ये हो जाएगा ई एन तक। तो इसी तरीके से ई डैश इक्वल टू कितना हो गया? एन ई। ये हो गया इसके ऊपर कुल विद्युत वाहक बल। क्या हो गया? कुल विद्युत वाहक बल। अब हमको क्या निकालना है? कुल धारा। क्या निकालनी है? कुल धारा। तो देखिए कुल धारा निकालते टाइम में हमको एक चीज देखनी है। क्या चीज देखनी है कि बाह्य प्रतिरोध तो नहीं जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है, ठीक। तो हम क्या करेंगे, आई बराबर हमारा कितना हो जाएगा, E upon R plus R हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर आर की जगह हमको क्या लिखना है, आर डैश लिखना है ना, क्योंकि कुल प्रतिरोध और कुछ आ रहा है हमारा। तो I is equal to कितना हो गया, ई। कितने जुड़े हुए हैं, एन नंबर ऑफ सेल जुड़े हुए हैं। आर डैश कितना है हमारा, एन आर प्लस आर। ये हो गई हमारी कुल धारा आ जाएगी निकल के। अब एक कंडीशन हो सकती है कि तीनों प्रतिरोध जो जुड़े हुए हैं इनका जो योगफल आ रहा है वो इससे ज्यादा हो जाए, इससे ज्यादा हो जाएगा तो हम क्या कर देंगे, आर को छोड़ देंगे, यानी कि R is very very greater than to R, ठीक। तब हम क्या करेंगे, आर को हम क्या कर देंगे, जीरो रख देंगे। जैसे ही हमने जीरो रखा तो I is equal to कितना हो गया, N E upon N R हो जाएगा, एन से एन कैंसिल, तो I is equal to कितना हो गया हमारा, ई अपॉन आर हो गया, ठीक। अब ये कंडीशन क्या कहती है, एक तो ये कंडीशन हो गई, अगर क्या हो, अगर यानी कि if R is very very greater than to small R, तो हम क्या करेंगे, अब आर को जीरो कर देंगे। जैसे ही हमने आर को जीरो किया तो नंबर ऑफ सेल अपॉन कितना हो गया, ये जीरो और नीचे कितना बचा आर, तो I is equal to कितना हो जाता है हमारा, एन ई अपॉन आर, ठीक। ये हो गया हमारा वैद्युत सेलों का संयोग श्रेणी क्रम में। अब हमको क्या निकालना है, वैद्युत सेलों का संयोग तो लेना ही है, कौन से क्रम में लेना है हमको, समांतर क्रम में लेना है। क्या लेना है, समांतर क्रम में, ठीक। कौन से में, समांतर क्रम में, ठीक। समांतर क्रम में हम क्या करेंगे, वैद्युत सेलों को जोड़ेंगे तो ये ई वन हो गया, ठीक है। एक हमने ई वन सेल लिया जिसका आंतरिक प्रतिरोध आर वन है, दूसरा हमने क्या लिया, ई टू सेल लिया जिसका आंतरिक प्रतिरोध कितना है, आर टू है, ठीक, विद्युत वाहक वाली ई टू। इसी तरीके से हमने क्या किया, तीसरा सेल लिया और तीसरे सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है वो कितना है, आर थ्री है, क्लियर, विद्युत वाहक बल ई थ्री हो जाएगा। इसके संबंध को हमने एक बाह्य प्रतिरोध आर इसके अंदर जोड़ लिया, ठीक। तो देखिए सबसे पहली चीज, इनके विद्युत वाहक बल जो होंगे, ठीक है, इनके ऊपर पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा, समान होगा, विभव क्या होगा, समान होगा, क्योंकि श्रेणी क्रम में सब विभव का मान समान होता है, ठीक। तो इसके ऊपर सबसे पहली कंडीशन जो निकाली जाएगी वो क्या होगा, कुल प्रतिरोध निकाल लें हम इसका, कुल आंतरिक प्रतिरोध।
कुल आंतरिक प्रतिरोध कौन से क्रम में निकलेगा? समांतर क्रम में, वन अपॉन आर डैश, ठीक है, one upon R dash is equal to कितना हो जाएगा, one upon R dash is equal to हो जाएगा one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus dot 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 N पदों तक, कहाँ तक? एन तक। तो one upon R dash is equal to कितना हो गया हमारा, एन अपॉन आर हो जाएगा। यहाँ से हम क्या करें, आर डैश इज इक्वल टू जब निकालेंगे, आर डैश इज इक्वल टू हमने निकाल दिया तो कितना हो गया, आर अपॉन एन हो गया। ये हो गया इसका कुल आंतरिक प्रतिरोध। विभव का मान इसके ऊपर समान रहेगा। अब इसके बाद में हमें क्या निकालना है, इसकी कुल धारा। क्या निकालना है हम, कुल धारा। क्या निकालना है, कुल धारा, ठीक है, कुल धारा, ठीक। क्या निकालना है हमको, कुल धारा। जैसे हम कुल धारा निकालेंगे तो I is equal to कितना होता है, E upon R dash plus R होता है, ठीक। आर डैश हमको ले, क्यों ले रहे हैं, क्योंकि वो श्रेणी क्रम में आ रहा है निकल के। अब आर डैश का मान उठा के हम क्या करेंगे, इस आर डैश का मान उठा के इसके अंदर पुट करेंगे तो I is equal to कितना मिल जाता है हमको, ई अपॉन, और आर डैश की जगह कितना रखेंगे हम, आर अपॉन एन रखेंगे। कितना रखेंगे, आर अपॉन एन। ये हो गया हमारा कैपिटल आर, एन पदों तक हो गया एन अपॉन आर, ठीक है, एन अपॉन आर सही है भैया। तो I is equal to कितना हो गया, ई, और ये कितना हो गया, R plus N R into E. ये आ गई हमारी कुल धारा। एक बार आर को जीरो कर लें और एक बार कैपिटल आर को जीरो कर लें, ठीक। अब चलते हैं हम किरचॉफ के नियम पे। तो देखिए किरचॉफ का नियम क्या कहता है, किरचॉफ ने दो नियम दिए थे, किरचॉफ ने दो नियम दिए। पहला नियम तो है हमारा संधि का नियम, ठीक, और उसको क्या बोलते हैं, धारा का नियम। और तीसरा इसका नाम क्या होता है, आवेश संरक्षण का नियम, ठीक। पहला नियम क्या है, संधि का नियम, संधि का नियम। पहला नियम हमारा क्या होता है, संधि का नियम। दूसरा नियम हमारा, इसको क्या बोलते हैं, इसी का क्या नाम होता है दूसरा, दूसरा होता है हमारा आवेश संरक्षण का नियम। क्या है, इसमें क्या होता है, आवेश संरक्षण का नियम भी बोलते हैं इसको, आवेश संरक्षण का नियम। और दूसरा क्या है, इसको संधि का नियम हो गया, धारा का नियम भी कहते हैं, धारा का नियम, ठीक। अब इसकी परिभाषा क्या है, इसकी परिभाषा होती है कि एक हमने क्या किया, तीन चार तार लिए, उनको एक जंक्शन बना लिया और किसी ईएमएफ सोर्स से या बैटरी से उसको जोड़ दिया, फिर उसके ऊपर करंट आएगा, ठीक। तो कहने का मतलब होता है जब करंट आता है, ठीक, एक संधि हम बना लें, कि हमने एक संधि बना ली, ठीक, और दिखा दूं, मान लो ऐसा कर कोई संधि है, ये इसका क्या है, जंक्शन पॉइंट है। ठीक, अब क्या होगा, संधि पर आने वाली धारा आई वन है और जाने वाली धारा, आने वाली धारा, जाने वाली धारा, ठीक, यानी कि आई वन, आई टू और मान लो आई थ्री आ रही है और आई फोर, आई फाइव और आई सिक्स क्या है, संधि से जा रही है। क्लियर, संधि पे आने वाली धाराओं का योग तथा संधि पे जाने वाली धाराओं का बीजगणित योग शून्य होता है। तो कहने का मतलब होगा यानी कि सिग्मा आई इजकल टू कितना हो जाएगा, जीरो। कहां पर हो जाएगा, जंक्शन पे। तो अब परिभाषा सीधी सीधी क्या हो जाती है इसकी, संधि की ओर आने वाली धारा और संधि से जाने वाली धारा का बीजगणित योग शून्य होता है, यानी कि संधि पर आने वाली धारा, आने वाली धारा बराबर होगी, बराबर होती है किसके, जाने वाली धारा के, जाने वाली धारा के। दूसरा इसको हम लिख सकते हैं sigma I incoming current, incoming is equal to sigma I equal to कितना, आउटगोइंग। क्लियर, यानी कि संधि की ओर आने वाली धारा तथा संधि से जाने वाली धारा का बीजगणित योग क्या होता है, शून्य होता है। क्या होता है, शून्य। चलो एक न्यूमेरिकल देखते हैं। सपोज कीजिए ये कोई हमने वायर लिया इस पे इस तरह से, यहां से टू एम्पियर का करंट आ रहा है और यहां पर पॉइंट फाइव एम्पियर का करंट आ रहा है, यहां पर कितना हो रहा है, पॉइंट थ्री एम्पियर का करंट आ रहा है और यहां से सिक्स एम्पियर का करंट निकल लिया है। क्लियर, तो इस आई का मान हमको निकालना है। यहाँ पर हम टू ना बारह एम्पियर ले लें, कितना एम्पियर ले लें, बारह एम्पियर करंट ले लें। तो देखिए यहाँ पर आने वाली धाराएं कितनी है, एक तो तुम्हारी आई वन हमने ले लिया, कितनी है, बारह एम्पियर, ठीक। दूसरा हमने आई टू ले लिया, क्या, पॉइंट थ्री एम्पियर, क्लियर। और यहाँ पर कितनी है, पॉइंट फाइव एम्पियर करंट, कितना हो गया, पॉइंट फाइव एम्पियर करंट। ये जो चार करंट हैं, ये जो करंट के चार मान हैं, ये कौन से करंट है, इनकमिंग करंट है। कौन से हैं, इनकमिंग करंट। तो आउटगोइंग करंट कौन से होंगे, आउटगोइंग करंट और होंगे, यानी कि जाने वाली दो धाराओं का मान जो दिया हुआ है, एक हमको यानी कि ये हम मान लें आई फाइव, तो आई फाइव क्या है, ये निकालनी है, ये जा रही है, और आई फोर हमारी कितनी है, सिक्स एम्पियर करंट है। ठीक, तो संधि का नियम क्या कहता है कि संधि की ओर आने वाली धारा तथा संधि से जाने वाली धारा का बीजगणित योग शून्य होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको कर सकते हैं ना, I one plus I two plus I three is equal to I four plus I five, यानी कि आई वन, आई टू और आई थ्री धारा तो आ रही है और आई फाइव और आई सिक्स, वो आई फोर और आई फाइव धारा जो है संधि से जा रही है। ठीक, तो हम क्या करेंगे, इस वाले के सम को इस वाले सम के बराबर कर लेंगे। तो ये कितना हो गया, बारह प्लस पॉइंट तीन plus point five is equal to कितना हो गया, सिक्स प्लस आई फाइव।
ठीक, इनको हम जोड़ लें तो पाँच और तीन कितने हो गए आठ, ये हो जाएगा हमारा बारह पॉइंट आठ और ये कितना हो गया सिक्स प्लस आई फाइव। तो आई फाइव जब हम निकालेंगे, आई फाइव हम जब निकाल रहे होंगे, ठीक, तो कितना आएगा आई फाइव बारह पॉइंट आठ माइनस छः, ठीक, तो कितना बचा सिक्स पॉइंट एट एम्पियर करंट बचेगा। अब हम क्या करें, सिक्स और सिक्स पॉइंट एट को हम जैसे ही जोड़ते हैं तो ये कितना हो जाता है बारह पॉइंट आठ हो जाता है। Incoming current outcoming current balance हो गया, ठीक। अब चलते हैं किरचॉफ के दूसरे नियम पे। किस पे? दूसरे नियम पे, दूसरा नियम, ठीक, यानी कि दूसरा नियम। किरचॉफ का दूसरा नियम क्या कहता है कि sigma V is equal to होगा सिग्मा ई के, यानी कि sigma I R is equal to कितना होगा सिग्मा ई के। क्लियर। इसको हम क्या बोलते हैं, वोल्टता का नियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? वोल्टता का, वोल्टता का नियम बोलते हैं इसको। और दूसरा इसमें क्या होता है, ऊर्जा संरक्षित रहती है, ऊर्जा संरक्षण का नियम, V बराबर W अपॉन क्यू से लगा देना, ऊर्जा संरक्षित दिखाई दे जाएगी। ठीक साहब। अब इसमें क्या होगा, सबसे पहली चीज इसको लूप का नियम भी बोलते हैं। किसका? लूप या बंद पास का नियम, लूप बटे बंद पास का नियम, ठीक है। इसमें साइन कन्वेंशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्या? साइन कन्वेंशन का मान बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा नियम समझना है, ये सारे पॉइंट हैं हमारे जो इसके अंदर आने हैं, ठीक। साइन कन्वेंशन में जब हम इसका मान रखेंगे तो देखेंगे कि I one I to के मान या आई का मान जो है नेगेटिव आ जाता है। तो नेगेटिव आने का जो मतलब होता है वो उसका मतलब सिर्फ एक ही होता है कि धारा की दिशा आपने गलत ली है, ठीक है, और करंट कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, ठीक है। अब चलते हैं जरा, हमने एक परिपथ बनाया, एक परिपथ, इसमें एक सेल जोड़ दिया और इसका कोई प्रतिरोध और जोड़ दिया हमने इसके अंदर, और एक हमने दूसरा सेल लिया और इसके अंदर एक और प्रतिरोध जोड़ दिया, ठीक। और तीसरा प्रतिरोध हमने क्या करा, विदाउट सेल जोड़ दिया। तो सबसे पहली चीज हम इसके अंदर क्या तलाशेंगे, सबसे पहली चीज हम तलाशेंगे इसके अंदर बंद पास कितने हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको A B C D E और एफ हमने इसको नाम दे दिए, ठीक। पहले सेल को हमने दिया ई वन नाम, तो ये हमारा कितना हो जाएगा आर वन, और इसको दिया हमने ई टू नाम, तो ये कितना हो जाएगा आर टू, और इसको हमने नाम दे दिया आर थ्री। ये तीन प्रतिरोध लगे हुए हैं, इसमें डिपेंड करेगी कि आप धारा की दिशा किधर लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो मान लो आपने धारा इधर से निकाली प्लस आई वन, यहाँ से कितनी निकलेगी आई टू, और इस पर आकर धारा कितनी हो जाएगी I one plus I two, जो किसके बराबर होगी आई थ्री के, अगर हम बनाना चाहें तो। फिर धारा जैसी इस जंक्शन पर पहुंचेगी, इस जंक्शन पर पहुंचने के बाद क्या होगा, करंट फिर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और ये कहां पर कितना हो जाएगा आई वन।
ठीक, यानी कि पूरे परिपथ में अगर हम धारा की दिशा ऐसे लेके चल रहे हैं, धारा हमारी ऐसे जा रही है, ठीक, और इस वाले सर्किट में भी धारा क्या जा रही है हमारी ऐसी, तो ये बंद पास एक हो गया, ये वाला टू हो गया। अब इस बंद पास में इस वोल्टता के नियम को लगाना है, ठीक साहब। तो इसमें हम दो चीजें और ध्यान में रखेंगे, चार चीजें, ठीक। अगर धारा की दिशा में चल रहे हैं, धारा जिस दिशा में जा रही है उस दिशा में हम उसको लेके जा रहे हैं, ठीक है, तो वहां पर पोटेंशियल ड्रॉप कैसा होगा, माइनस होगा। यानी कि सपोज किया हमने ये एक प्रतिरोध बना लिया, ठीक, प्लस से माइनस की तरफ, धारा कहां से निकलती है, इसको हमने नाम दे दिया आर, प्लस से माइनस की तरफ जा रही है। अगर हम प्लस से माइनस की तरफ जाते हैं तो यहां पर जो पोटेंशियल ड्रॉप आएगा वो कितना होगा, माइनस का होगा। प्लस से माइनस की तरफ जाते हैं तो पोटेंशियल ड्रॉप कैसा हो जाता है हमारा, माइनस का हो जाता है। दूसरी कंडीशन है कि अब हम क्या करें, लोअर पोटेंशियल से इधर की तरफ जा रहे हैं, माइनस से प्लस की तरफ, ठीक, माइनस से प्लस की तरफ, तो हमारा क्या होगा, पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, प्लस का मिलेगा हमको। कैसा मिलेगा, पोटेंशियल ड्रॉप की वैल्यू कैसी होगी हमारी, प्लस का वी, और ये हो जाएगा हमारा आई आर. क्लियर। इसी तरीके से आता है विद्युत वाहक बलों को, तो विद्युत वाहक बल जब हम प्लस से माइनस की तरफ, यानी करंट हमारा कहां जा रहा है, प्लस से माइनस की तरफ जा रहा है, विद्युत वाहक बल। करंट की दिशा अगर हम प्लस से माइनस की तरफ ले रहे हैं तो विद्युत वाहक बल का मान हम कैसा रखेंगे, माइनस का ई रखेंगे। क्या रखेंगे, माइनस का मिलेगा, ठीक। और दूसरी कंडीशन आती है कि जब हम नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, तो हमारा जो विद्युत वाहक बल होगा वो कैसा मिलेगा हमको, विद्युत वाहक बल मिलेगा हमको प्लस का ई। क्या मिलेगा हमको, प्लस का ई। ये चार पांच चीजें हैं जो हमको याद रखनी होती हैं। अब सपोज कीजिए आप धारा को इधर से लेके जा रहे हैं, ठीक, कहां से जा रहे हैं, प्लस से माइनस की तरफ, तो पोटेंशियल ड्रॉप कैसा होना चाहिए, ऐसी तो आ रहे हैं, आप धारा को ऐसे लेके जा रहे हैं, यानी कि प्लस से माइनस की तरफ, तो यहां पर जो पोटेंशियल ड्रॉप मिलेगा आपको वो कितना होगा, माइनस का आई वन आर वन, ठीक, क्लियर हो गया, यानी कि माइनस का आई वन आर वन, अरे यार हिल तो ना गया, ना हिला, चलो माइनस का I one R one, clear. और इधर की तरफ जाएं, इधर देखो ऐसे इधर जा रहे हैं ना, ये वाली कंडीशन है, क्लियर। तो हमारा क्या है, इस बंद पास में एक दूसरा भी प्रतिरोध आ रहा है, इसकी डायरेक्शन भी कैसी है, प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का आई टू आर टू। अब इसमें जो विद्युत वाहक बल है वो कितने लगे हुए हैं, दो लगे हुए हैं ना, एक तो ई वन लगा हुआ है और दूसरा ई टू लगा हुआ है। तो देखिए विद्युत वाहक बल प्लस से माइनस की तरफ, तो हम कितना लेंगे, माइनस का ई वन, और यहां पर कितना होगा, प्लस से, ये है प्लस से माइनस की तरफ, ठीक है, और ये भी कितना है, प्लस से माइनस की तरफ, तो यहां पर ये कितना हो जाएगा, माइनस का ई टू। सब तरफ से माइनस कॉमन मिल गया, तो हमारा ये हो गया I one R one plus I two R two is equal to E one plus E two. Clear? यानी कि पहले का जो पोटेंशियल ड्रॉप आया इस तरह से निकल जाएगा हमारा, ठीक। अब दूसरे लूप में लेकर चलना है हमको, तो दूसरे लूप में प्लस से माइनस की तरफ है, किधर की तरफ है, प्लस से माइनस की तरफ, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, I one plus I two into R three. ये काय का मिलेगा हमको, माइनस का मिलेगा, काय का मिलेगा, माइनस का, क्योंकि हम प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं, तो विभवांतर कैसा होता है हमारा, नेगेटिव होता है, ठीक। दूसरा क्या है, ये तो हमारा इस कंडीशन हो गई। अब यहां पर क्या है, देखो करंट इस तरह से आ रहा है ना इसकी तरफ, तो यहां पर जो हमको मिल जाएगा वो कितना मिलेगा, यानी कि माइनस से प्लस हो रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा आर टू और आई टू, और विद्युत वाहक बल हमारा कितना हो गया, माइनस से प्लस है, ठीक है, तो कितना हो गया हमारा ई टू हो गया, कितना हो गया ई टू। क्लियर। एक हमको ये कंडीशन मिली और एक दूसरी कंडीशन। अगर इन सब फॉर्मूले में रखने के बाद, इन साइन कन्वेंशन के बाद भी हमारा आंसर नेगेटिव या पॉजिटिव चल रहा है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, करंट हमारा नेगेटिव आ जाता है तो हम डायरेक्शन को चेंज कर देंगे, बाद बाकी हमारा सब कुछ सेम रहेगा। चलते हैं अब फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, व्हीटस्टोन सेतु है। क्या है, व्हीटस्टोन सेतु। देखिए इसको एक व्हीटस्टोन नामक साइंटिस्ट ने बनाया, ठीक है। इसमें दो कंडीशनें होती हैं, बोर्ड लेवल पे सिर्फ आती है संतुलित कंडीशन, दूसरी होती है असंतुलित। तो यहां पर हम सिर्फ संतुलित की बात करेंगे, ठीक है। <coughs> इस संतुलित समीकरण के अंदर हमको एक व्हीटस्टोन ब्रिज बनाना है। ये कैसा होता है, पतंग की आकृति का होता है, किरचॉफ के नियम पर आधारित होता है। इसका सिद्धांत क्या है, किरचॉफ के नियम पर आधारित है। अज्ञात प्रतिरोध इसके अंदर से निकाल लेते हैं, ठीक, यानी कि किरचॉफ के नियम पर आधारित, किस पर, किरचॉफ के नियम पर आधारित है जी, ठीक है। कैसा होता है, इसमें पतंगाकार आकृति बनाते हैं हम, ठीक, यानी कि एक पतंग के आकार की आकृति बना लें। हम्म, चलो मैं वैसे ही बना लेता हूं, ठीक। देखिए यहां पर इस तरह से एक हम यहां पर चाहे प्रतिरोध जोड़ लें या फिर हम एक गैल्वेनोमीटर जोड़ते हैं, ठीक, गैल्वेनोमीटर। दूसरे इससे क्या करेंगे, इस सिस्टम से एक और प्रतिरोध इस तरह से जोड़ लेंगे और यहां पर हम क्या करें, चाहे तो एक की लगा दें, ठीक, एक हमने की जोड़ ली, दूसरा एक और इस तरह से आकृति बना लेते हैं, ठीक, ये रहा। एक को हमने नाम दिया P, एक को नाम दिया Q और एक को हमने नाम दिया R, एक को नाम दिया S। ठीक है, इसके एक सिरे को हम क्या करते हैं, बैटरी के प्लस सिरे से और दूसरे सिरे को कुंजी के सहायता से एक वेरिएबल रेजिस्टेंस यानी कि रियोस्टेट लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, रियोस्टेट। इसको हम बैलेंस करने के लिए यूज करते हैं, यानी कि गैल्वेनोमीटर की जो सुई है, ठीक, यानी कि ये जो गैल्वेनोमीटर हमने जी लगाया है, इसमें ना तो डिफ्लेक्शन इधर आए और ना डिफ्लेक्शन इधर आए। अगर सुई बिल्कुल बीच में चली गई, जीरो पर आ गई, ठीक है, तो ये क्या है, असंतुलित है। और अगर सुई इधर की तरफ डाउन हो रही है तो हम क्या करेंगे, इस वेरिएबल रेजिस्टेंस को नीचे की तरफ खींच देंगे, ठीक है। और अगर सुई फिर बैलेंस नहीं हो रही तो हम इसको आगे पीछे की तरफ बैलेंस कर लेते हैं, ठीक। इस बैटरी प्लस माइनस वी से क्या निकलेगा, एक करंट निकलेगा आई, ठीक। अब यहाँ पर इस जंक्शन पर जो पहुंचेगा तो जंक्शन के पहुंचने पर क्या होगा, संधि का नियम लग जाएगा, एक धारा चली जाएगी और एक धारा ऊपर चली जाएगी। मान लो यहाँ से धारा आई आई वन में और यहाँ से आई टू में बट गई। अगर डिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है, ठीक है, अगर डिफ्लेक्शन जीरो पर है, ठीक है, तो क्या होगा, करंट यहाँ पर कोई करंट नहीं आएगा, ठीक है। तो फिर क्या होगा, ये आई वन धारा इधर चली जाएगी, आई वन इसके पास, और ये जहां पर इधर चली जाएगी ये आई टू। जैसे ही संधि पर पहुंचेगी तो दोबारा करंट किसके मिलकर आ रहे होगा, I one plus I two होकर करंट इसके अंदर आ जाएगा। अब चूंकि ये किरचॉफ के नियम पर आधारित है तो यहाँ पर कितना होंगे, बंद पास, एक ये बंद पास है, दूसरा ये है और तीसरा ये है। अब संतुलित की कंडीशन में हमको निकालना है, ठीक है, तो उसका नियम क्या कहता है, किरचॉफ का नियम, संधि की ओर आने वाली धारा तो संधि से जाने वाली धारा का बीजगणित योग शून्य होता है। यहाँ पर कोई वैद्युत वाहक बल नहीं लगा हुआ है, यहाँ प्रतिरोध लगा सकते हैं, कैपेसिटर लगा सकते हैं, प्रेरक तो लगा सकते हैं, जो मर्जी चाहे वो लगा दो यहाँ पर। बस ये है कि इनका मान P और Q और R अपॉन S क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। तो हमको ये निकालना है P upon Q is equal to कितना होता है, आर अपॉन एस। या तो ये बराबर बैलेंस हो जाएगा या फिर P अपॉन आर बैलेंस हो जाए तो फिर Q अपॉन एस बैलेंस हो जाएगा, ठीक। कुल मिला के ये बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। तो संधि के नियम से जैसे हमने इस पे लगाया तो यहाँ पर पोटेंशियल कितना आ रहा होगा, वी आ रहा होगा, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, आई वन पी हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो हम इसको नाम दे दें ए बी सी डी। अब हम क्या करेंगे, ए बी डी ए को हल कर लें, किसमें, ए बी डी ए से। तो ए बी डी ए से जब हम निकालेंगे तो एक आने वाली धारा हो गई और एक जाने वाली धारा हो गई, तो ये हमको कितना मिल जाएगा, आई वन पी, यानी कि यहां तो कुछ है ही नहीं, ठीक है, बराबर किसके होगा, बराबर होगा आई टू क्यू के, ठीक है साहब। दूसरा हमको क्या मिलेगा, अब बंद पाथ हम कौन सा हल कर रहे हैं, बी डी ए सी, क्या हल कर रहे हैं, बी डी ए बी हल कर रहे हैं, ठीक। बी डी ए बी में यहां पर कितना जा रहा है, देखो आई वन आर कितना आ रहा है, आई वन आर बराबर होगा किसके, कोई विद्युत वाहक बल तो लगा नहीं है, आई टू डी के, किसके, आई टू एस के। क्लियर? ये नहीं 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 जी, आई टू है, ये भी कितना है आई टू, ये आई वन हो गया, यहाँ पर आई वन आ रही है, यहाँ पर आई टू एस आ रहा है, सही है। ये हो गया हमारा समीकरण नंबर दो। इन दोनों को हम बराबर जैसी करेंगे, एक व दो से लगाएंगे, एक व दो से, तो ये कितना हो जाएगा I one P upon I two यानी कि आई वन आर बराबर कितना हो गया I two Q upon I two S. I two से आई टू कट गया, ये इससे ये कट गया, तो पी अपॉन आर कितना हो गया, क्यू अपॉन एस आ गया, P upon R is equal to Q upon S, ये हो गया हमारा। ठीक है, देखिए इसके ऊपर न्यूमेरिकल क्या होता है, अगर व्हीटस्टोन संतुलित है, व्हीटस्टोन क्या है, संतुलित है, तो संतुलित होने पर एक तो ये कंडीशन हो जाएगी और एक ये कंडीशन हो जाएगी, एक ये कंडीशन हो जाएगी और एक ये कंडीशन हो जाएगी। व्हीटस्टोन संतुलित है तो दो ये होगा, दो ये है, मान लो चार ये है, चार ये है। जब व्हीटस्टोन संतुलित होता है, इसके अंदर कोई करंट नहीं आता है, इसको हम गायब कर देते हैं। क्या कर देते हैं, गायब। और फिर ये कैसे सॉल्व होता है, ये ऊपर की दो श्रेणी नीचे की दो श्रेणी आपस में समांतर हो जाती हैं। तो ये हो जाएगा हमारा, जैसे हमने इसको चेक कर लें, ये पी है, ये क्यू है, ये आर है, ये एस है। जैसे ही हमने इसको चेक करा तो क्या हो, पी अपॉन क्यू, ये कितना हो गया टू अपॉन टू, ये कितना हो गया फोर अपॉन फोर, तो फोर से फोर कट गया, टू से टू, यानी कि वन बराबर वन आ गया। तो व्हीटस्टोन कैसा है, बैलेंस है। और जब ये बैलेंस हो जाता है तो फिर हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं, ऊपर की दो श्रेणियां बना लेते हैं और नीचे की दो श्रेणियां, और ये एक दूसरे क्या हो जाती हैं, समांतर में हो जाती हैं। तो ये कितना हो गया दो, ये कितना हो गया चार, ये कितना हो गया दो, ये कितना हो गया चार, दो चार छः कितना हो गया, दो चार छः हो गया, ये दो चार छः कितना हो गया, छः हो गया। यानी कि ऊपर का कितना हो जाएगा छः और नीचे का कितना हो जाएगा छः। अब हम क्या करेंगे, इनको समांतर क्रम में सॉल्व कर देंगे। तो one upon R is equal to one upon six plus one upon six, six क्या आ गया कॉमन, ये हो गया वन अपॉन आर, यहाँ बचेगा वन प्लस वन, तो आर is equal to कितना हो गया सिक्स अपॉन टू, और ये कितना हो गया थ्री ओ। ठीक, ये हो गया हमारा व्हीटस्टोन सेतु। तो अब चलते हैं जरा मीटर सेतु के ऊपर। ठीक, मीटर सेतु क्या होता है, देखिए इसमें एक एल आकार की पत-, दो एल आकार की पट्टी होती है और एक आयताकार पट्टी होती है। ठीक है साहब, यानी कि ये भी क्या है, व्हीटस्टोन सेतु किस पर आधारित है, किरचॉफ के नियम पर आधारित है। ये भी किस पर आधारित है, किरचॉफ के नियम पर। ठीक, अब इसमें एल आकार की दो पट्टियां और एक आयताकार पट्टी होती है। ठीक है, चलते हैं अब फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ठीक है, तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, व्हीटस्टोन सेतु है। क्या है, व्हीटस्टोन सेतु। देखिए इसको एक व्हीटस्टोन नामक साइंटिस्ट ने बनाया। ठीक है, इसमें दो कंडीशनें होती हैं, बोर्ड लेवल पे सिर्फ आती है संतुलित कंडीशन, दूसरी होती है असंतुलित। तो यहां पर हम सिर्फ संतुलित की बात करेंगे। ठीक है, इस संतुलित समीकरण के अंदर हमको एक व्हीटस्टोन ब्रिज बनाना है। ये कैसा होता है, पतंग की आकृति का होता है, किरचॉफ के नियम पर आधारित होता है। इसका सिद्धांत क्या है, किरचॉफ के नियम पर आधारित है। अज्ञात प्रतिरोध इसके अंदर से निकाल लेते हैं, ठीक, यानी कि किरचॉफ के नियम पर आधारित, किस पर, किरचॉफ के नियम पर आधारित है जी, ठीक है। कैसा होता है, इसमें पतंगाकार आकृति बनाते हैं हम, ठीक, यानी कि एक पतंग के आकार की आकृति बना लें। हम्म, चलो मैं वैसे ही बना लेता हूं, ठीक। देखिए यहां पर इस तरह से एक हम यहां पर चाहे प्रतिरोध जोड़ लें या फिर हम एक गैल्वेनोमीटर जोड़ते हैं, ठीक, गैल्वेनोमीटर। दूसरे इससे क्या करेंगे, इस सिस्टम से एक और प्रतिरोध इस तरह से जोड़ लेंगे और यहाँ पर हम क्या करें, चाहे तो एक की लगा दें, ठीक, एक हमने की जोड़ ली, दूसरा एक और इस तरह से आकृति बना लेते हैं, ठीक, ये रहा। एक को हमने नाम दिया P, एक को नाम दिया Q और एक को हमने नाम दिया R, एक को नाम दिया S, ठीक है। इसके एक सिरे को हम क्या करते हैं, बैटरी के प्लस सिरे से और दूसरे सिरे को कुंजी के सहायता से एक वेरिएबल रेजिस्टेंस यानी कि रियोस्टेट लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, रियोस्टेट। इसको हम बैलेंस करने के लिए यूज करते हैं, यानी कि गैल्वेनोमीटर की जो सुई है, ठीक, यानी कि ये जो गैल्वेनोमीटर हमने जी लगाया है, इसमें ना तो डिफ्लेक्शन इधर आए और ना डिफ्लेक्शन इधर आए। अगर सुई बिल्कुल बीच में चली गई, जीरो पर आ गई, ठीक है, तो ये क्या है, असंतुलित है। और अगर सुई इधर की तरफ डाउन हो रही है तो हम क्या करेंगे, इस वेरिएबल रेजिस्टेंस को नीचे की तरफ खींच देंगे, ठीक है। और अगर सुई फिर बैलेंस नहीं हो रही तो हम इसको आगे पीछे की तरफ बैलेंस कर लेते हैं, ठीक। इस बैटरी प्लस माइनस वी से क्या निकलेगा, एक करंट निकलेगा आई, ठीक। अब यहाँ पर इस जंक्शन पर जो पहुंचेगा तो जंक्शन के पहुँचने पर क्या होगा, संधि का नियम लग जाएगा, एक धारा चली जाएगी और एक धारा ऊपर चली जाएगी। मान लो यहाँ से धारा आई आई वन में और यहाँ से आई टू में बट गई। अगर डिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है, ठीक है, अगर डिफ्लेक्शन जीरो पर है, ठीक है, तो क्या होगा, करंट यहाँ पर कोई करंट नहीं आएगा, ठीक है। तो फिर क्या होगा, ये आई वन धारा इधर चली जाएगी, आई वन इसके पास, और ये जहां पर इधर चली जाएगी ये आई टू। जैसे ही संधि पर पहुंचेगी तो दोबारा करंट किसके मिलकर आ रहे होगा, I one plus I two होकर करंट इसके अंदर आ जाएगा। अब चूंकि ये किरचॉफ के नियम पर आधारित है तो यहाँ पर कितना होंगे, बंद पास, एक ये बंद पास है, दूसरा ये है और तीसरा ये है।
अब संतुलित की कंडीशन में हमको निकालना है, ठीक है। तो उसका नियम क्या कहता है, किरचॉफ का नियम, संधि की ओर आने वाली धारा तो संधि से जाने वाली धारा का बीजगणित योग शून्य होता है। यहाँ पर कोई वैद्युत वाहक बल नहीं लगा हुआ है, यहाँ प्रतिरोध लगा सकते हैं, कैपेसिटर लगा सकते हैं, प्रेरक तो लगा सकते हैं, जो मर्जी चाहे वो लगा दो यहाँ पर। बस ये है कि इनका मान पी और क्यू और आर अपॉन एस क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। तो हमको ये निकालना है P upon Q is equal to कितना होता है, आर अपॉन एस। या तो ये बराबर बैलेंस हो जाएगा या फिर पी अपॉन आर बैलेंस हो जाए तो फिर क्यू अपॉन एस बैलेंस हो जाएगा, ठीक। कुल मिला के ये बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। तो संधि के नियम से जैसे हमने इस पे लगाया तो यहाँ पर पोटेंशियल कितना आ रहा होगा, वी आ रहा होगा, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, आई वन पी हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो हम इसको नाम दे दें ए बी सी डी। अब हम क्या करेंगे, ए बी डी ए को हल कर लें, किसमें, ए बी डी ए से। तो ए बी डी ए से जब हम निकालेंगे तो एक आने वाली धारा हो गई और एक जाने वाली धारा हो गई, तो ये हमको कितना मिल जाएगा, आई वन पी, यानी कि यहाँ तो कुछ है ही नहीं, ठीक है, बराबर किसके होगा, बराबर होगा आई टू क्यू के, ठीक है साहब। दूसरा हमको क्या मिलेगा, अब बंद पाथ हम कौन सा हल कर रहे हैं, बी डी ए सी, क्या हल कर रहे हैं, बी डी ए बी हल कर रहे हैं, ठीक। बी डी ए बी में यहां पर कितना जा रहा है, देखो आई वन आर कितना आ रहा है, आई वन आर बराबर होगा किसके, कोई विद्युत वाहक बल तो लगा नहीं है, आई टू डी के, किसके, आई टू एस के, क्लियर। ये नहीं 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 जी आई टू है, ये भी कितना है आई टू, ये आई वन हो गया, यहाँ पर आई वन आ रही है, यहाँ पर आई टू एस आ रहा है, सही है। ये हो गया हमारा समीकरण नंबर दो। इन दोनों को हम बराबर जैसी करेंगे, एक व दो से लगाएंगे, एक व दो से, तो ये कितना हो जाएगा I one P upon I two यानी कि आई वन आर बराबर कितना हो गया I two Q upon I two S. I two से आई टू कट गया, ये इससे ये कट गया, तो पी अपॉन आर कितना हो गया, क्यू अपॉन एस आ गया, P upon R is equal to Q upon S, ये हो गया हमारा, ठीक है। देखिए इसके ऊपर न्यूमेरिकल क्या होता है, अगर व्हीटस्टोन संतुलित है, व्हीटस्टोन क्या है, संतुलित है, तो संतुलित होने पर एक तो ये कंडीशन हो जाएगी और एक ये कंडीशन हो जाएगी, एक ये कंडीशन हो जाएगी और एक ये कंडीशन हो जाएगी। व्हीटस्टोन संतुलित है तो दो ये होगा, दो ये है, मान लो चार ये है, चार ये है। जब व्हीटस्टोन संतुलित होता है, इसके अंदर कोई करंट नहीं आता है, इसको हम गायब कर देते हैं। क्या कर देते हैं, गायब। और फिर ये कैसे सॉल्व होता है, ये ऊपर की दो श्रेणी नीचे की दो श्रेणी आपस में समांतर हो जाती हैं। तो ये हो जाएगा हमारा, जैसे हमने इसको चेक कर लें, ये पी है, ये क्यू है, ये आर है, ये एस है। जैसे ही हमने इसको चेक करा तो क्या हो, पी अपॉन क्यू, ये कितना हो गया टू अपॉन टू, ये कितना हो गया फोर अपॉन फोर, तो फोर से फोर कट गया, टू से टू, यानी कि वन बराबर वन आ गया। तो व्हीटस्टोन कैसा है, बैलेंस है। और जब ये बैलेंस हो जाता है तो फिर हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं, ऊपर की दो श्रेणियां बना लेते हैं और नीचे की दो श्रेणियां, और ये एक दूसरे क्या हो जाती हैं, समांतर में हो जाती हैं। तो ये कितना हो गया दो, ये कितना हो गया चार, ये कितना हो गया दो, ये कितना हो गया चार, दो चार छः कितना हो गया, दो चार छः हो गया, ये दो चार छः कितना हो गया, छः हो गया। यानी कि ऊपर का कितना हो जाएगा छः और नीचे का कितना हो जाएगा छः। अब हम क्या करेंगे, इनको समांतर क्रम में सॉल्व कर देंगे। तो one upon R is equal to one upon six plus one upon six, six क्या आ गया कॉमन, ये हो गया वन अपॉन आर, यहाँ बचेगा वन प्लस वन, तो आर is equal to कितना हो गया सिक्स अपॉन टू, और ये कितना हो गया थ्री ओ। ठीक, ये हो गया हमारा व्हीटस्टोन सेतु। तो अब चलते हैं जरा मीटर सेतु के ऊपर। ठीक, मीटर सेतु क्या होता है, देखिए इसमें एक एल आकार की पत-, दो एल आकार की पट्टी होती है और एक आयताकार पट्टी होती है। ठीक है साहब, यानी कि ये भी क्या है, व्हीटस्टोन सेतु किस पर आधारित है, किरचॉफ के नियम पर आधारित है। ये भी किस पर आधारित है, किरचॉफ के नियम पर। ठीक, अब इसमें एल आकार की दो पट्टियां और एक आयताकार पट्टी होती है। ठीक है, ये पहले हम व्हीटस्टोन बना लेते हैं, वो मीटर सेतु। ठीक, इसमें क्या होता है, 100 सेंटीमीटर लंबा एक तार भी होता है। कितना मीटर लंबा, 100 सेंटीमीटर लंबा। तो ये क्या होता है, एक दूसरे से इस तरह से जुड़े हुए होते हैं। क्लियर। अब हम क्या करते हैं, ऊपर एक प्रतिरोध बॉक्स और जोड़ लेते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर हमारा क्या जुड़ा हुआ होता है, प्रतिरोध बॉक्स। ठीक, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ होता है, एक अज्ञात प्रतिरोध जुड़ा हुआ होता है। इस अज्ञात प्रतिरोध को ही हम निकालते हैं। ठीक, ये एस है और ये हमारा रेजिस्टेंस बॉक्स आर भी हो गया, ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा हुआ है। और इसमें क्या करते हैं, इसके बीच वाले पेज से, ठीक है, एक अज्ञात प्रतिरोध जोड़ लिया, बीच वाले पेज से एक गैल्वेनोमीटर जी लगा देते हैं और एक जॉकी ले लेते हैं। इस जॉकी जे को क्या करते हैं, उस पूरे वायर के ऊपर आगे पीछे की तरफ करते रहते हैं, जब तक हमारा क्या हो कि एक हमें शून्य विक्षेप की स्थिति ना मिल जाए। और दूसरी कंडीशन में हम क्या करते हैं, इसको एक प्लस माइनस वी वोल्ट की बैटरी से जोड़कर एक कुंजी के लगा देते हैं और यहाँ पर एक वेरिएबल रेजिस्टेंस आर एच जोड़ देते हैं। अगर वो इससे बैलेंस नहीं हो रहा है तो फिर वो किससे बैलेंस होगा, गैल्वेनोमीटर की जो डिफ्लेक्शन है वो आर एच से सॉल्व हो जाएगा। ठीक, हमें इस अज्ञात प्रतिरोध की लंबाई निकालनी होती है, तो ये कितना होता है, 100 सेंटीमीटर लंबा एक वायर होता है। अब मान लो ये यहाँ से एल मीटर की डिस्टेंस पर इसका विक्षेप मिलता है, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ से अब ये बचेगी कितनी, 100 माइनस एल।
क्या बचेगी, हंड्रेड माइनस एल। किरचॉफ के नियम पर आधारित है। व्हीटस्टोन से हमने क्या करा, इसको शून्य विक्षेप की स्थिति में लिया है डिफ्लेक्शन को, गैल्वेनोमीटर को जी यहाँ जे यहाँ पर ये जोड़ा था, इस गैल्वेनोमीटर को जीरो पर लिया है तो जीरो डिफ्लेक्शन है। अब ये क्या हो जाएगा, व्हीटस्टोन सेतु संतुलित हो चुका है। तो हम जानते हैं व्हीटस्टोन सेतु कितना होता है, P upon Q is equal to R upon S होता है, ठीक। ये व्हीटस्टोन का सिद्धांत है। तो आर बी अपॉन कितना हो जाएगा, रेजिस्टेंस बॉक्स अपॉन लंबाई, ठीक। दूसरा कितना मिलेगा, अज्ञात प्रतिरोध एस, और ये कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस एल, ठीक। इस अज्ञात प्रतिरोध की वैल्यू हमें निकालनी है, तो एस बराबर कितना हो जाएगा, R dot B hundred minus L upon L. हाँ ठीक है, अज्ञात प्रतिरोध हमको निकालना था, ये आ गया हमारा एस का मान, इससे हम ये निकालते हैं। इसके ऊपर न्यूमेरिकल कैसे देता है, देखिए इसके ऊपर जो न्यूमेरिकल होगा वो क्या होगा, ऐसा करके कुछ दे देगा आपको, एक ये दे देगा रेजिस्टेंस, यहाँ पर सपोज किया दो ओम का है, और यहाँ पर इस एस को आपसे फाइंड करवाएगा, ठीक, और यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर लाके जोड़ दिया। कह रहे आए ये इस इतने से जो हिस्से का वायर तार है, ठीक है, इसका जो लंबाई है वो टेन है, और ये कितनी हो जाएगी फिर, ये हो जाएगी हमारी हंड्रेड माइनस टेन यानी कि नाइन्टी मीटर की हो जाएगी, और नाइन्टी सेंटीमीटर की, और ये कितना हो जाएगा टेन सेंटीमीटर पर हमें जीरो डिफ्लेक्शन मिल गया है, ठीक है। तो जीरो डिफ्लेक्शन पे आपसे पहले तो निकलवा लेगा, ठीक, यानी कि ये आपको टेन वोल्ट की बैटरी से जोड़ देता है, प्लस माइनस, ठीक है। तो क्या करेगा, अज्ञात प्रतिरोध एस निकालिए और करंट का मान निकालिए। तो हम अज्ञात प्रतिरोध एस कैसे निकालेंगे, आर बी हमारा कितना है टू ओम है, और एस हमको क्या करना है, फाइंड करना है, हंड्रेड माइनस एल, तो ये कितनी हो गई नब्बे हो गई, और ये कितना हो गया टेन हो गया। तो एस दो ने वहाँ कितने हो गए अठारह हो गए, कितने हुए, कितने हो गए अठारह। दूसरी चीज, अब हमें इसकी धारा निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को श्रेणी में, इन दोनों को श्रेणी में सॉल्व करके उसके समांतर में निकाल देंगे, आई का मान हमको मिल जाएगा, ठीक। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो है हमारा विभव मापी, ठीक। तो विभव मापी भी क्या होता है, देखिए विभव मापी में एक निकलती है हमारी वेग प्रवणता। तो हम क्या करते हैं, इसमें एक लंबा तार ले लेते हैं, क्या लेते हैं, एक लंबा तार लेते हैं, और इसके अंदर क्या करते हैं, अब हम एक सिस्टम तैयार करते हैं पूरा, ठीक। यहाँ पर प्लस माइनस बी वोल्ट की बैटरी जुड़ी हुई है, ठीक। यहाँ पर क्या करेंगे हम, एक इस तार से यहाँ से एक गैल्वेनोमीटर जोड़ लेंगे जी, ठीक है। फिर इस पे क्या करेंगे, एक जॉकी लगा देंगे। तो पहले हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, जीरो डिफ्लेक्शन आ रहा है या नहीं आ रहा, ठीक। किसी एक कंडीशन पर शून्य विक्षोभ की स्थिति मिल जाएगी। तो मान लो अभी तो जी इधर की तरफ मुड़ रहा थोड़ा सा, फिर हमने क्या करा, एक इधर एक जॉकी जे ले लिया, ठीक है, तो पूरे सिस्टम को तैयार कर लें। यहाँ सर हमने एक सेल जोड़ दिया, क्या जोड़ दिया हमने, एक सेल जोड़ दिया और इस सेल को हमने इस पूरे पे कर लिया। उसके बाद में क्या होगा, इस जॉकी जे को फिर हम इधर की तरफ देखेंगे और फिर एक जॉकी जे को हम यहाँ पर देखेंगे। तो किसी भी पोजीशन पे ए बी सी पे जहां भी शून्य विक्षेप की स्थिति आ जाएगी वहीं पर हम पोटेंशियल ग्रेडियंट निकाल देते हैं। इसका यूज क्या होता है, इसका यूज है दो सेलों का विभवांतर निकालने में होता है, दूसरा विभव प्रवणता निकालने में होता है। ठीक साहब, दो सेलों की, यहाँ पर भी एक सेल लगा हुआ है, एक सेल से ज्यादा दो सेल हो जाएंगे। तो पोटेंशियल ग्रेडियंट जो होता है, वेग प्रवणता किसको बोलते हैं, प्रति एकांक लंबाई पर उत्पन्न विभव, ठीक है, तथा लंबाई के अनुपात को हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल ग्रेडियंट बोलते हैं। तो के बराबर कितना हो गया, वी अपॉन एल हो जाता है, यानी कि जो होती है हमारी वेग प्रवणता, ठीक है। और v को जब हम निकालेंगे तो v बराबर कितना हो गया, k इंटू एल, ठीक। जब क्या हो, सेल दो जुड़े हो, एक तो हमारी विभव प्रवणता का फॉर्मूला आ गया प्रति एकांक लंबाई और दूसरा <sighs> के, ठीक है, v बराबर के अपॉन एल आ गया। दूसरी चीज है दो सेलों का, दो सेलों की हम क्या करें, उनके विभवों का अनुपात निकालना है। मान लो एक का विभव आ रहा है v और शून्य विक्षेप की स्थिति में हमको मिल जाता है E बराबर के इंटू एल, ठीक है। तो क्या करेंगे, इन दोनों समीकरण को बराबर कर लें, तो v बराबर कितना हो गया, k इंटू एल और बटे E, ये कितना हो गया k अपॉन, मान लो इसको ये L1 है, ठीक है, और ये हमारी कितनी है L2 है, तो ये L1 हो गया और ये कितना हो गया L2 हो गया, के से के कट गया, तो V upon E is equal to कितना मिल गया हमको L1 upon L2, ठीक। यानी कि दो सेलों का विभव प्रवणता निकालने के लिए, और हमको क्या निकालना है, मान लो इसके लिए हमको एक चीज और लें, यानी कि दो सेलों का आंतरिक प्रतिरोधों की तुलना करने में, ठीक साहब, आंतरिक प्रतिरोधों की तुलना भी जब हम करेंगे तो हमको उसका मान निकालना होगा। तो हम जानते हैं, एक अभी हमने फॉर्मूला बनाया था इससे पहले, यहां पर देखिए एक फॉर्मूला आया था हमारा आंतरिक प्रतिरोध वाले संबंध में, दो टर्मिनल विभवांतर नहीं, कहाँ गया जी, ये रहा, ठीक। यानी कि आंतरिक प्रतिरोध निकालना है हमें दो सेलों का, तो हम क्या करेंगे, देखो इस इक्वेशन को उठा लें यहां से थोड़ी देर के लिए, कॉपी कर लें, चलते हैं उधर की तरफ, यहाँ पर, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर पेश कर लिया। अब दो सेलों के आंतरिक प्रतिरोधों की हमें तुलना करनी है, काय की तुलना करनी है, आंतरिक प्रतिरोधों की तुलना। तो इस समीकरण को हम यहां से अगर बना लें, ठीक, तो ये कितना हो जाता है, E upon V is equal to हो जाता है हमारा L two upon L one, ठीक। दो प्रतिरोधों की तुलना करनी है, क्लियर। तो हम जानते हैं E अपॉन वी की जगह कितना रख दें, L two upon L one रख दें, तो कितना हो जाएगा L two upon L one minus one, दो सेलों के आंतरिक प्रतिरोधों की तुलना करने के लिए विभवमापी का यूज करते हैं। ठीक, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, जो है हमारा गतिमान आवेश तथा चुंबकीय क्षेत्र।